हालो वल्कम बैक तो हैम इस्टिट्यूट आज मिला हूँ आपके लिए एक ओर न्यू रिसिदेंशल फ्लोर प्लान जिसका साइज है 18 फिट 9 इंच प्रंट ये ठीक है और डेप्ट है 30 फिट 9 इंच और देन देन इस इस और प्लाट ये है प्लाट ठीक है इसमें दर रिक्व टेच देन किच्छन ट्वैलेट और बार एक डब्लू सी और अंदर लोवी से स्टेरकेस तो चलिए लेस्ट बिगिन ये राइट साइड से हमारा होगे एंट्रेंस ठीक है एंट्रेंस के साथ साथ इन लेफ्ट में ही जर्स्ट हमारी आएगी डब्लू सी एस पर क्लाइंट से वायर्मेंट ठीक है और उसके बाद जो है हमारा ये 12 फुट की जो है लोभी आजाएगी 12 की यह अदी लोभी लोभी से जो है हमारा लेफ्ट में आप देख रहे है चाहर फिट भाइख साहणगे च्छे फिट की है हमारी टोइलेट आ गई है और उसी के साह उपर साथ उ किचन आ गई है किचन है 8 by 6 कि मैंना आपको बता है किचन की एक साइड कोई सी भी 5 फिट से कम नहीं होनी चाहिए क्योंकि दो ट्वाईलेट लो बीड़ल्सी में गेड थिक अब यहां से चलते हैं लास्ट में बेड़रूम की तरह है BEN करता हो कि यह बेडूम में बेड़रूम का जो सब्सक्राइब का 17 by 11 और उससे मय करना था चैनेक्ट इस्टोड तो मैंए है इस्टोर कनेक्ट चार भाई साढ़े दस का डन तो रिक्वर्मेंट यहां पर आने से सारी फुल्फिल हो गई है अब बात करेंगे वेंटिलेशन हो की इसका करता है ब्लू ठीक है इस बेडरूम के वेंटिलेशन के लिए जो है यह दी गई है विंडो इस छोटी वाली गली से इसका वेंटिलेशन हो जाएगा किचन के लिए दी गई है विंडो इसका वेंटिलेशन हो जाएगा टूलेट के लिए दी गई है यह चोटा सा वेंटिलेटर इसका वेंटिलेशन हो जाएगा ठीक है एंड इसमें दो दोनों साइड से ही हो रहा है यह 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 भी और यहा सकते हैं या आप अगर रिक्वार्मेंट लग हैं तो आप हमसे फ्लोर प्लान मगवा सकते हैं सब्सक्राइब करके रख लिए हमारे चैनल को ताकि जब भी हम वीडियो शेर करें आपके पास पहुंचाएं बाइब